मला तुझी बायको आवडते। दिल मिल गया में ऐसा बहुत बार हुआ था कि आ, बोला गया था हमको यार करण सुन चार मिनट फुटेज चाहिए सीन नहीं है हमारे पास तो बना लेगा ना।
नमस्कार, मी रसिका शिंदे, मुंबई तरुण भारतमध्ये तुमचं स्वागत. मी कायम तुमच्या भेटीला नवनवीन कलाकार घेऊन येते, पण अ, यावेळेस खरं तर मी जे नाईन्टीजचे किड्स किंवा अर्ली टू थाउजंडचे किड्स आहे, ज्यांनी दिल मिल गए पाहिलं आहे, कसौटी जिंदगी की है पाहिलं आहे, तर अ, त्या जनरेशनचा तो एक क्रश म्हणू शकतो आपण, तो होता, तो म्हणजे डॉक्टर अरमान मलिक, म्हणजेच Karan Singh Grover. Fighter मध्ये त्याने उत्तम भूमिका साकारली आणि आज खरं तर मी तुमच्यासाठी अ, हा या कलाकारासोबत गप्पा मारायला खरं तर आली आहे. अ, आपका बहुत बहुत स्वागत मुंबई तरुण भारत में. सो, अ, fighter की बात करें तो अनिल कपूर, ऋतिक, दीपिका के साथ स्क्रीन शेयर किया, क्या एक्सपीरियंस था? और, अ, जब fighter अप्रोच हुई, what was your first reaction?
तो जब fighter मतलब जब आ, ममता आ, आनंद ने जब मुझे फ़ोन किया था fighter के बारे में बात करने के लिए तो उन्होंने कहा था कि हमारे एक फ़िल्म हम बना रहे हैं और उसमें एक रोल है जो हम बिफोर उन्होंने सेंटेंस ख़त्म किया मैंने बोला हाँ मैं कर रहा हूँ। मैंने पूछा नहीं क्या है?
पूछा ही नहीं आगे.
तो बोलते तू सुन तो ले कि क्या है कौन सा फिल्म है क्या कैरेक्टर है। मैं बोला तू मेरे को बताना शूटिंग कितने बजे किधर है मैं पहुँच जाऊँगा don't worry. <laughs> तो she said नहीं ठीक है। तो मैं मैं गया उनसे मिलने के लिए उन्होंने पूरा फिल्म मुझे नरेट किया कैरेक्टर कैरेक्टर का जो ग्राफ है वो मुझे समझाया तो I was in love. हाँ।
अ, अनिल सर के साथ एक्चुअली, अ, काम करने का एक्सपीरियंस मतलब हर जनरेशन को मिल रहा है, और जैसे उ- हाँ, मतलब उनके हाँ, हम लोग हम लोग पढ़ रहे हैं।
हाँ और सेम और सेम है अनिल अनिल सर सेम है हर जनरेशन मतलब और वो अजीब सी चीज़ बोलते हैं कभी कभी ना वो बोलते हैं तुम्हारे पास यूथ है। मैं ना सर <laughs> यूथ आपके पास है हम तो मतलब आपके पास तो कब से कब से यूथ ही है मतलब आप चेंज नहीं हो तो कुछ आपने कुछ पॉज या कुछ ऐसा कुछ किया है अपने ऊपर तो then he is always laughing but he always makes जो भी आप उनके सामने ना उनको ऐसे फील कराते हैं तो यार तुम वो बहुत यंग हो मस्त है तुम्हारा तो एनर्जी है तुम्हारे पास यूथ है।
एक्चुअली।
और फिर नेक्स्ट कट में हम लोग भाग रहे हैं अपने <laughs> अपने एयरक्राफ्ट की तरफ अपने सुखोई की तरफ और वो हमसे सबसे तेज़ भागे थे आगे मतलब हम पूरी अपने पूरी ताकत लगा के भागे थे हम लोग।
हम्म।
और वो फिर मुझे बाद में पता चला कि वो हर रोज़ डेढ़ दो घंटा भागते हैं।
हम्म। ओ।
तो <laughs> हमको बोल के तुम्हारे पास यूथ है खुद तो आगे निकल करके चले गए। He is he is something else है मतलब वो क्या बोलते हैं I think इमॉर्टल्स होते हैं ना, जो ऐसे एक एज के बाद वो बढ़ते नहीं, जैसे वुल्वरीन था, हाँ वैसे ही हैं वो।
हम्म। शूट के टाइम पे कुछ प्रैंक्स या ऐसे कुछ हुए थे, like, uh, after shoot, uh, pack up के बाद कुछ दीपिका, ऋतिक या अनिल सर के साथ?
अनिल सर के साथ प्रैंक्स नहीं थे वो, I think उनका वे ऑफ वर्किंग है। तो ये बिहाइंड द सीन्स इंफॉर्मेशन है, ये आपको मैं भी बता सकता हूँ क्योंकि फिल्म रिलीज हो गई है। तो ये जब आपने वो देखा ना हमारा सॉन्ग हीर आसमानी, और उसमें एक हम लोग एयरफोर्स के बेस पे फील्ड में खड़े हैं हम लोग, और वो हम सबको इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं।
हम्म।
तो वो इंस्ट्रक्शंस क्या थे पता है? आज डिनर में राजमा चावल बना है, और तुम you are very good, you are very good, you are very bad, आप प्लेन ज़मीन से उड़ा के सीधा आसमान में जाएंगे। <laughs> उसके बाद <laughs> कुछ टाइम के बाद वो सिर्फ बोल रहे थे one two three four five six seven eight nine ten one two. तो हम लोग this was मतलब मेरे लिए पहली बार था कि मैं ऐसा कुछ फेस कर रहा था। तो मैं मतलब गाना तो चल रहा है बट ऑब्वियसली अब इतने साल की ट्रेनिंग है हमारी भी, तो We didn't react, but जैसे ही कट हुआ हम लोग इतना हंसे, इतना हंसे।
हम्म।
तो उन्होंने बोला तुम लोग का बच-, अच्छा कंट्रोल है, तुम लोग हंसे नहीं। मैंने सोचा हंसोगे, मैं नहीं। तो वो that was the thing that जब म्यूजिकल मॉन्टाजेस होते हैं तो जब उनको कुछ बोलना होता है तो वो ऐसे कुछ भी बोलते हैं।
अच्छा, fighter की बात ही चल रही है तो देवी आपके लिए fighter है, मैंने आपका स्टेटमेंट जैसे वही पढ़ा तो, तो बीइंग अ पापा मतलब क्या फील होता है कि देवी आजू बाजू में है और how your day start with Devi?
जी जी। <laughs> Day starts, अभी पहले ना बिफोर देवी ना बिपाशा जो है वो क्या बोलते हैं, अगर सपोज हमारे अंदर हंड्रेड परसेंट एनर्जी है, हाँ हम लोग, अम, वो जब सो जाती हैं तो ऐसे ज़ीरो होता है, और जैसे ही आंखें खुलती हैं सीधा हंड्रेड ऐसा हो जाता है उनके साथ।
हम्म। <laughs> बिपाशा।
तो हाँ वो एक वर्ल्ड विंड होता है ना जो ऐसे भूचाल <laughs> तो वो उठ, वो ऐसी ही है लाइफ में, मतलब she is a big, you know like उनकी एनर्जी बहुत, अ, बड़ी है और बहुत स्ट्रांग है और फुल पावर पे चलती है।
हम्म।
ऐसे फ़ोन जब फुल पावर पे हो जाता है वैसे ना सेम है उनका, और वो हर रोज़ वैसी हैं, हर वक्त सो जाती हैं, सो जाती हैं, फिर जैसे ही उनकी आंख खुलती है पूरा हंड्रेड परसेंट। अभी देवी बिल्कुल वैसी है।
ओह।
और मेरा क्या है कि मैं, मेरा बफरिंग टाइम बहुत ज़्यादा है, मैं कभी भी हंड्रेड परसेंट पे नहीं उठ पाता हूँ। मैं उठता हूँ फाइव टेन परसेंट पे, फिर धीरे धीरे मेरा दिमाग, हाँ कि उसके बाद भैया टांग हिलाओ और ऐसे आंखें खोलो, बाथरूम जाओ, सब स्लो मोशन।
हम्म, प्रोसेस होता है।
तो एक्चुअली मैं सुबह पाँच बजे उठना इसलिए शुरू किया था ताकि मैं कम से कम बिपाशा से तीन चार घंटे पहले उठ जाऊं, ताकि जब वो उठे तो मैं कुछ तो एनर्जी वाइज उनके आसपास तो पहुंचूंगा, नहीं तो सुबह उठ के मेरे चक्कर आता था अगर मैं उनके साथ उठता था।
70% <laughs>
प्लीज़ एक मिनट, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट, सब कुछ घूम रहा है। <laughs> तो देवी बिल्कुल वैसी है। तो अभी वेदर और नॉट, मेरा बफरिंग है रहा है, हो रहा है, चल रहा है, मैं माइंड उठा है, टांग उठा है, जैसे भी है, हंड्रेड परसेंट पे उठना पड़ता है। तो इट्स अमेजिंग। कभी कभी <laughs> बहुत बार मैं ट्रिप करता हूँ, देखता नहीं हूँ इधर उधर चीज़ें, सब गिर जाता हूँ इधर तो, <laughs> बट ऐसे ही है उन दोनों के साथ। It's like it's it's amazing to wake up इतनी हाई एनर्जी में।
वो भी डबल।
डब, ओह या वो भी डबल। <laughs>
ओके, थोड़ा मुझे पास्ट में जाना है कि सीरियल्स की वजह से आप एक तो हीरो बने, फिल्म्स के,
हम्म। मैं नहीं, मैं हीरो बना ना ऑडियंस की वजह से। <laughs>
हाँ, पर सीरियल्स के रोल्स की वजह से ज़्यादा आपको ऑडियंस आया आपके पास।
यस यस।
तो अ, जब आप सीरियल्स करते थे वो दौर अलग था, वो टाइम अलग था, स्क्रिप्ट्स या स्टोरीज अलग होते थे और अभी अलग था।
हम्म। कितना अलग था अभी, इतना दौर क्या हो गया है,
लाइक टेन फिफ्टीन इयर्स, टेन फिफ्टीन इयर्स तो हो ही गए।
बीस साल हो गए,
हाँ, तो बीस साल हो गए, तो बहुत चेंजेस हुए।
लोग पैदा हुए हैं। अभी मैंने एक इंटरव्यू किया था एक जेंटलमैन के साथ, वो वो इक्कीस साल के थे।
ओके।
तो दूसरे नए लोग पैदा हो गए हैं बीस साल में।
<laughs> तो एग्जैक्टली तो अम, वो जर्नी देखते हुए, मतलब एज अभी Karan Singh Grover जहाँ पे खड़े हैं वहाँ से पीछे मुड़ के वो जर्नी देखते हो तो कैसे लगता है जर्नी?
हाँ ठीक है, दौर बदल गया इसके, राइट।
<laughs>
<laughs> नहीं, अब मैं काफ़ी लकी रहा हूँ मुझे लगता है, अ, क्योंकि मेरी मेरा जो करियर का जो फर्स्ट शो था वो बालाजी के साथ था, कितनी मस्त ज़िंदगी। और वो फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली वो ऐसा शो था जो एक डेली सोप था, और वो फर्स्ट डेली सोप था एक म्यूज़िक चैनल पे। तो म्यूज़िक चैनल्स लोग कभी कभी भी एक दो मिनट से ज़्यादा नहीं देखते हैं नॉर्मली।
हम्म।
पहले, अभी तो म्यूज़िक चैनल्स देखते हैं कोई पता नहीं मेरे को, बट हाँ एग्जैक्टली।
यूट्यूब पे या स्पॉटिफाई।
सो पहले होता था ना M M T V channel भी, एम टी वी पे था ये शो, तो हम लोग तभी देखते थे, हम गाना आ, सुन रहे हैं और वो हमारा गाना ख़त्म हो गया तो हम लोग चले जाते। तो उनका जो time span, the time spent on the channel वो बहुत कम होता है। और हमने उस पर एकता ने बोला कि हम लोग बना रहे हैं इस पर show, and we were the that was our first show. पूरा ऑल इंडिया ऑडिशन हुआ था उसका, वो अ, जो मेरी ट्रेनिंग जो शुरू हुई थी वहाँ से, because उससे पहले मैं मैंने कभी कोई एक्टिंग क्लास या अ, कुछ ट्रेनिंग नहीं ली है।
ओके।
मैं बचपन से झूठ बोलता आया हूँ, तो उतनी एक्टिंग आती थी मुझे, because झूठ बोलने में बहुत एक्टिंग करना पड़ता है और मेमोरी बहुत अच्छा होना चाहिए।
<laughs>
तो ये मैं बिल्कुल ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको झूठ बोलना चाहिए <laughs> किसी को भी नहीं बोलना चाहिए।
आपके दोनों स्किल्स बहुत
मैं अपनी बता रहा हूँ अपनी लाइफ कैसी है मेरी। तो <laughs> तो और एक्चुअली मैंने स्कूल में काफ़ी प्लेज किए थे, हाँ, वो मैं भूल गया।
थिएटर्स।
फिफ्थ सिक्स सेवेंथ ऐसा टाइप था, थिएटर भी नहीं था वो, मतलब जो एनुअल डे पे मैं था ऐसा एक बार, गुरुदेव मुझे तो केवल चिड़िया की आंख दिखाई दे रही है, तो <laughs> तो वैसा टाइप का अर्जुन वो था।
जो गैदरिंग्स होती है स्कूल के एनुअल डेज। ओह <laughs> वाओ।
और अ, अभी तो मैं आपके क्वेश्चन से बहुत दूर चला गया, वापस आता हूँ। तो जब मैं मैं बहुत लकी रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे बालाजी में और उस शो में और उस एनवायरनमेंट में आपको अगर एक्टिंग नहीं भी आती है तो आप डेफिनेटली सीख जाओगे, क्योंकि आपके पास कोई चॉइस ही नहीं है।
सीरियल।
मतलब वो बोलते हैं ना, out of the frying pan into the fire.
हम्म।
तो हम लोग, मैं बोलता हमेशा बोलता हूँ, जो लोग टेलीविज़न में काम कर चुके हैं, स्पेशली हम लोग, मतलब Balaji specially, because they are amazing how they function. तो वहाँ पे जो लोग एक्चुअली ऑल टेलीविज़न, क्योंकि हर शो में ऐसे ही होता है, हम हर एपिसोड का एक वो होता है कट ऑफ टाइम, और हम हमेशा कल के एपिसोड के लिए शूट कर रहे होते हैं और हमेशा वो टेंशन रहती है।
हम्म।
तो कभी वो लग्जरी ऑफ टाइम नहीं होता कि मैं अपने कैरेक्टर में जाऊँ और, और मैं सोचूं उसके बारे में और कैसा फील कर रहा है।
हम्म। हम्म।
मतलब अट्ठारह मिनट फुटेज देना भाई, तो बाद में फील करेंगे, अभी सीन कर लेते हैं। <laughs> तो कभी कभी तो ऐसा हुआ था हमारे साथ कि हम लोग दिल मिल गए में ऐसा बहुत बार हुआ था कि आ, बोला गया था हमको, यार करण सुन, चार मिनट फुटेज चाहिए, सीन नहीं है हमारे पास, तो बना लेगा ना?
हाँ?
मैंने हाँ नो प्रॉब्लम, चलेगा, बनता है। हम लोग कितने कैफेटेरिया वाले सीन्स कितने हम लोग ने बनाए हैं।
तो क्या बनाते थे?
उसमें एक था ना जिसमें हम लोग रैप करते हैं, यो गिव मी the बीट बहुत सारे सीन्स हैं, सब मुझे याद हैं।
वो बहुत पुराना।
I mean I remember everything. तो बेसिकली um, मैं कहना चाहता हूँ कि जब मैं देखता हूँ पास्ट में, अपने पास्ट में, और मैं बहुत लकी फील करता हूँ क्योंकि मैं एक ऐसी जगह पे था और ऐसे सिचुएशन में था कि मेरी जो ट्रेनिंग है बहुत, मतलब स्टेप बाय स्टेप नहीं हुई, वो पूरा इनटू द फायर, मतलब हमें आग में बनाया गया है ऐसा। तो अभी कुछ भी हो जाए, कुछ भी, मतलब अगर बिना सीन के हम लोग सीन बना सकते हैं तो मतलब अभी <laughs> तो फिल्म्स बहुत, जब बहुत बहुत लग्जरी ऑफ टाइम है, बहुत।
तो <laughs> क्या ही मतलब अभी। <laughs>
आ, हम लोग जब मैं रिमेंबर जब मैं अलोन शूट कर रहा था तो भूषण सर को मैंने बोला था कि सर एक घंटा है, अगला जो सीन है हमारा इधर कॉरिडोर में है, तो इधर लगा हुआ है ट्रैक, अपन लोग कर लेते हैं ना, उसका मास्टर ख़त्म कर लेते हैं। तो he said क्यों, कल, कल का एपिसोड है क्या? <laughs> मैंने बोला हाँ नहीं है एक्चुअली, बोले कल का नहीं है, आराम से।
ओह, उतना ये सीरियल नहीं है।
<laughs> हाँ ठीक है, ये आदत नहीं है मेरे को। <laughs> तो
But because of television as a Karan आप कितना मतलब वो एक डिसिप्लिन आया या क्या क्या चेंजेस हुआ as a Karan while doing television?
या Changes मुझ में इन द सेंस, मतलब मैं थोड़ा काफ़ी पंक्चुअल हो गया। I I know the value of time also कि आप एक, um, एक ऐसे प्रोफेशन में आए हैं जो आपका पैशन है, तो फर्स्टली तो आपको बहुत you should feel very lucky and very blessed कि आप अपना पैशन फॉलो कर रहे हैं। बहुत कम लोग होते हैं आई थिंक इन लाइफ में जो जिस चीज़ के बारे में पैशनेट हैं वो कर पाएँ, और so because that is there, आप किसी भी सिचुएशन में कैसे भी मोमेंट में अपनी लाइफ में, अपने पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, जहाँ पे भी हैं, आपको जैसा भी है, आपको आपने कमिट किया है कि आप ये डिलीवर करेंगे अपनी ऑडियंस को, चाहे जो भी हो जाए। लाइक आपका टांग टूटा है, जॉन्डिस है, आपका खून बह रहा है, but you have to do that because that is with great power comes great responsibility.
अ, अभी थोड़ा मैं मराठी के साइड थोड़ा आती हूँ कि अ, मराठी मूवीज़ में काम करने का मौका मिला तो किसके साथ काम करना चाहोगे और कौन सा रोल या फिर you know क्या क्या रोल करना चाहोगे या कौन से डायरेक्टर के साथ काम करना चाहोगे?
कौन सी साइड है? यस, यस। सी, मेरे लिए सिनेमा या फिल्म मेकिंग या स्टोरी टेलिंग मोर देन किस लैंग्वेज में वो है, uh, मायने रखता है कि क्या वो पोर्ट्रे कर रहा है और कितनी uh, किस किस फील के साथ वो बन रही है, या आप क्या uh, अपने ऑडियंस को दिखा रहे हैं। तो डेफिनेटली uh, मैं मराठी फिल्में करना चाहूँगा ऑब्वियसली।
Because story telling is story telling, doesn't doesn't matter which language.
अच्छा, हम लोग कुछ देर पहले जब बात करें तो मराठी थोड़ा थोड़ा आपको आता है, क्या क्या आता है आपको मराठी?
हाँ। हम्म। मेरे को सिर्फ अपने आप को पिटवाने के लिए चीज़ें आती हैं, नहीं बोलूँगा।
जैसे कि? <laughs> नहीं बोलूँगा। सच में?
आ,
थोड़ा बहुत मराठी जो
नहीं, मुझे गाली पड़ेगी, मैं क्यों बोलूँ? मला तुझी बायको आवडते, नहीं बोलना चाहिए ऐसा किसी को भी।
<laughs> ते हाँ, गतिरोधक, गतिरोधक ते बसमध्ये वाचतात ते.
गती गती या या गतिरोधक पुढे आहे स्त्रियांसाठी.
राखीव.
या exactly, only for only for girls, मतलब ऐसा है ना।
मग कळतं ना मराठी?
Yes of course, why not. और बाकी मुझे सब बुरी चीज़ें आती हैं। I know, नहीं कुछ नहीं।
<laughs> ओके, आगे चल के कुछ प्लान्स है?
हाँ तो, तो तुम्ही खूप छान दिसते।
Thank you. हे हा हा ही हे तर वाक्य आलंच पाहिजे ना म्हणजे.
मतलब?
ये जो सेंटेंस है वो आना ही चाहिए ना हर लड़के को.
हाँ, मतलब ये मुझे तो मैं, हाँ, हमारे सेट में एक है, दीदी थी, हेयर करती थी तो मुझे हर रोज़ बोलती थी, तो इसलिए मुझे पता चल गया। मैं बोले क्या बोल रहे हो आप मेरे को कि छान क्या बनाएंगे मेरे को? तो बोलते नहीं छान दिसते मतलब तुम बहुत अच्छे लग रहे हो। हाँ, ओह दैट्स नाइस, ये अच्छी लाइन है, ये सीखता हूँ मैं।
ओके ओके, एक लास्ट क्वेश्चन ऐसा था.
मला तुझी बायको आवडते, तुम्ही खूप छान दिसते, तो ऐसा दोनों अगर साथ में बोलेंगे तो शायद पिटाई ना हो। नहीं हो सकती है, डेफिनेटली होगी,
हो सकती है ये ये सेंटेंस में तो डेफिनेटली हो सकती है.
डेफिनेटली होगी।
ओके, लास्ट क्वेश्चन में है कि आगे के प्रोजेक्ट्स क्या है आपके, अ, या और अ, छोटे पर्दे में सीरियल्स पे टेलीविजन पे वापस दिखने वाले हो?
जी क्यों नहीं दिखूंगा, क्या मैं इनविजिबल थोड़ी हूँ?
<laughs> मतलब क्या प्रोजेक्ट्स है?
प्रोजेक्ट्स अभी उन सब का भी फॉर्मल अनाउंसमेंट होगा और फिर हम लोग फिर से मिलेंगे, फिर आप मुझे फिर से एम्बेरस करना।
मैंने क्यों एम्बैरेस किया?
क्या ऐसे नहीं, मैं खुद अपने आप को एम्बेरस कर रहा हूँ।
<laughs>
तो very soon, but very soon we'll meet again.
Yes, thank you so much और आपके आगे के सब प्रोजेक्ट्स के लिए all the best.
Thank you very much.
हे उद्या आपण Karan Singh Grover सोबत गप्पा मारल्या. तर अम, तुम्हाला आमच्या गप्पा कशा वाटल्या आणि तुम्हाला नव्या प्रोजेक्ट्समध्ये अ, यांना कोणकोणत्या प्रोजेक्ट्समध्ये बघायला आवडेल, दिल मिल गए टूबद्दल तुम्हाला काय वाटतं हे आम्हाला कमेंट्समध्ये लिहून नक्की कळवा. तर भेटूयात पुन्हा एकदा. धन्यवाद.
धन्यवाद.